Hello guys, welcome my channel guys. आप सभी लोग कह रहे थे कि upsssc pet exam के लिए ankit bhati सर का प्रैक्टिस सेट कराइए, तो उसी की सीरीज़ में हम यहाँ पर लेकर आ रखे हैं। तो देखिएगा इनका जो प्रैक्टिस सेट है इसमें पंद्रह प्रैक्टिस सेट आपको देखने को मिलते हैं। तो आज हम यहाँ पे कराने वाले हैं। अगर आपका इस पर रिस्पॉन्स अच्छा रहता है तो हम सारे के सारे इसके प्रैक्टिस सेट आपको करा दूंगा बहुत जल्द, ठीक है। तो एग्जाम में अभी समय है थोड़ा सा, तो आप अच्छे से तैयारी कर लीजिए ताकि आपका नाइन्टी प्लस परसेंटाइल ज़रूर बनना चाहिए अगर आपको आगे कोई एग्जाम देना है upsssc pet का तो, ठीक है। तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, बहुत ही शानदार प्रैक्टिस सेट होने वाला है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले आपके हिस्ट्री के जो भारतीय इतिहास है इसके पांच प्रश्न एग्जाम में पूछे जाने हैं। तो पांच प्रश्न देखे जाने, तो चलिए देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे कहता है कि रज्जुक कौन हुआ करते थे, ठीक है। तो रज्जुक जो हैं ये कौन हुआ करते थे ये आपको बताना है। तो इसका जो बेसिकली राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका बी, यानी कि मौर्य शासन में अधिकारी हुआ करते थे, ठीक है। अशोक के तीसरे अभिलेख में रज्जुक नामक अधिकारी का उल्लेख मिलता है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अगले में कहते हैं कि वह संत जिसने अशोक को बौद्ध धर्म के प्रति आकर्षित किया था, ठीक है। जो अशोक थे, सम्राट अशोक, इनको बौद्ध धर्म के प्रति आकर्षित किया था, तो उन संत का नाम आपको बताना है। तो याद रखेंगे इसका जो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा वो हो जाएगा उपगुप्त। क्या हो जाएंगे, जो उपगुप्त हुआ करते थे उन्होंने इनको उनकी तरफ जो है अग्रसित किया था कि आप बौद्ध धर्म में शामिल हो जाइए। तो उस चीज़ को लेकर यहाँ पे आपका क्वेश्चन था, तो याद रखेंगे उनका नाम था उपगुप्त। क्वेश्चन नंबर तीन में देखेंगे तो यहाँ पे कहा गया कि प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर कहाँ पर स्थित है। एक मंदिर है दिलवाड़ा, ये तो बहुत ही फेमस है, ठीक है। तो बेसिकली ये दिलवाड़ा का मतलब क्या है, ये पांच मंदिरों का एक समूह है। ये कहाँ पे पाया जाता है, ये राजस्थान में स्थित है, ठीक है, राजस्थान में स्थित है। इसमें अड़तालीस स्तंभ हैं, ठीक है, टोटल टोटल, ठीक है। माउंट आबू नगर उसका नाम है जहाँ पे स्थित है। तो दिलवाड़ा पांच मंदिरों का समूह भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर देखिए अगला, तो कहते हैं कि रजिया बेगम को सत्ताच्युत करने में किसका हाथ है। सत्ताच्युत मतलब क्या होता है, सत्ता से दूर करने या फिर सत्ता से हटाने का इनका किसका हाथ था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा चार का, वो बहुत ही आसान है, यानी कि जो आपके तुर्क थे उस समय, अमीर तुर्क जो थे उनका सबसे ज़्यादा हाथ था इसमें, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि एक महिला उनके ऊपर शासन करे, महिला शासक बन जाए, ये जो लोग नहीं चाहते थे। तो याद रखेंगे कि दिल्ली की जनता की सहायता से बारह सौ छत्तीस ईस्वी में ये, जो है दिल्ली की गद्दी पे बैठी हुई थी, ठीक है। तो याद रखेंगे अल्तुनिया के साथ इनका ब्याह हुआ था, ये भी इम्पॉर्टेंट है। चौदह अक्टूबर दो हज़ार बाईस, बारह सौ चालीस को इनकी हत्या भी कर दी गई थी कैथल के पास, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगर पाँच में देखेंगे तो क्या कहते हैं कि मुगल चित्रकला किसके शासनकाल में अपनी पराकाष्ठा पर पहुंच गई थी। अब मुगल जो थे वो चित्रकला के बहुत ज़्यादा शौकीन हुआ करते थे। उसमें जैसे कुछ व्यक्ति थे, तो जैसे कि इसका राइट आंसर होगा यहाँ पे जहांगीर। जहांगीर जो था वो बहुत शौकीन था। तो उस समय जो जिनकी क्या कहते हैं ना कि जहांगीर के शासनकाल में मुगल चित्रकला अपने शिखर पहुंच गई, उसका पीक हुआ करता था। जहांगीर के दरबार में जैसे अबुल हसन, उस्ताद मंसूर, बिशन दास, ये सभी लोग जो थे ये बहुत ही अच्छे यहाँ पे चित्रकार ही थे, ठीक है, याद रखेंगे।
आप ये देख लीजिए कि एक चीज़ यहाँ पे और पूछी जाती है कि ना कि अबुल हसन को जहांगीर ने क्या कहा था, नादिर उज जमा की उपाधि दी कि वो बहुत ही अच्छे चित्रकार हुआ करते थे। अबुल हसन उस्ताद मंसूर का नाम तो आपने सुना ही होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिए। अब क्या है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो आंदोलन है उससे भी पाँच प्रश्न आपके एग्जाम में आने हैं, तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से भी ले लेते हैं। तो कहते हैं यहाँ पे तिलक को भारतीय असंतोष का जनक कहा जाता है, तो ये किसने कहा था, ठीक है। अब तिलक को भारतीय असंतोष का जनक कहा जाता था, इस बात को कहा था वैलेंटाइन सिरोल ने। किसने कहा था? वैलेंटाइन सिरोल जो थे उन्होंने कहा था। क्वेश्चन नंबर अगर सात में देखिए तो कहते हैं कांग्रेस अपने पतन की ओर लड़खड़ाती हुई जा रही है, या कथन किसका था, ठीक है। अब जो उन्होंने कहा कि कांग्रेस जो अपने पतन की ओर लड़खड़ाती हुई जा रही है, कथन किसका है, तो याद रखेंगे सात का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा यहाँ पे करजन। करजन के द्वारा इस बात को कहा गया था, इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान से देखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अगले में यहाँ पे कहते हैं कि पील कमीशन की नियुक्ति किस मामले की जांच के लिए हुई थी। अब एक पील कमीशन है जिसकी नियुक्ति हुई थी, कौन सा मामला था वो, वो आपको बताना है। तो याद रखेंगे इसकी जो बेसिकली यहाँ पर अट्ठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी ना, उसकी जांच के लिए इसको रखा गया था। पील कमीशन अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति की नियुक्ति के मामले की जाँच के लिए इसको नियुक्त किया गया था। अगला क्वेश्चन कहता है कि सत्यार्थ प्रकाश जो है ना वो किसकी रचना है, ठीक है। जो सत्यार्थ प्रकाश है वो किसकी रचना है, तो ये 1875 में इसकी रचना हुई थी। ये किसकी हो जाएगी, सभी को पता है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। तो नौ का राइट आंसर हो जाएगा आपका दयानंद सरस्वती, स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा सत्यार्थ प्रकाश की रचना करी गई थी। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा, कहते हैं साइमन कमीशन भारत कब आया था, ठीक है। जो साइमन कमीशन है ना ये भारत कब आया था ये आपको बताना है। तो चलिए इसके ऑप्शन दिखा देते हैं। वैसे सभी को पता होगा कि जो साइमन कमीशन है ना ये कब आया था। ये बेसिकली यहाँ पे जो उनके सात सदस्यों की कमीशन थी, ठीक है, जिसकी अध्यक्षता किसने करी थी, साइमन कमीशन ने की थी। इसीलिए 1928 में क्या हुआ था, साइमन गो बैक के नारे लगे थे। इसका बेसिकली मेन रीजन ये था कि, कि उस पूरी कमेटी में कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था, इसीलिए इसका विरोध किया गया था। फिलहाल तो हमने बता ही दिया कि 1928, तो डेट भी याद रखिए तीन फरवरी 1928 को इसका यहाँ पे जो है आगमन हुआ था भारत में। क्वेश्चन नंबर अगले देखिए तो भूगोल से भी आपके पाँच प्रश्न आने एग्जाम में, उसको भी देख लेते हैं। तो भूगोल में कहा गया कि निम्न में से कौन सी राजधानी डेन्यूब नदी पर स्थित नहीं है, ठीक है। अब जो डेन्यूब नदी है ना इस पर एक राजधानी है जो वो स्थित नहीं है, वो आपको बताना है। तो ग्यारह में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो क्या होगा, एक आपका जो रोम होता ना, रोम रोम जो है वो डेन्यूब नदी की राजधानी पर, जो डेन्यूब है उस नदी पर यह राजधानी स्थित नहीं है। बाकी बेलग्रेड, बुडापेस्ट, वीन, सारी की सारी राजधानियाँ जो हैं वो स्थित रहती हैं आपकी डेन्यूब नदी पे। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए तो कहते हैं निम्न में से कौन सा द्वीप विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह है, ठीक है।
विश्व का जो सबसे बड़ा द्वीप समूह है वो कौन सा हो जाएगा? तो बारह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ग्रीनलैंड हो जाएगा, ठीक है। ग्रीनलैंड ये तो आपने सुना ही होगा। तो बेसिकली यह जो है डेनमार्क में स्थित है। कहाँ पे? ये डेनमार्क में ग्रीनलैंड है। इसी तरीके न्यू गिनी जो है, बोर्नियो है, मेडागास्कर है, ये सब है ना। तो दूसरे सबसे नंबर का है वो न्यू गिनी है, उसके फिर बाद है बोर्नियो है, फिर मेडागास्कर नंबर चार पे आता है। सबसे बड़े द्वीप की बात कर लेते हैं, ग्रीनलैंड सबसे बड़ा है जिसकी लेंथ लगभग है इक्कीस लाख तीस हज़ार आठ सौ किलोमीटर के आसपास, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगला है यहाँ पे कि शंकुधारी वन निम्न में से कहाँ पाए जाते हैं, ठीक है। जो शंकुधारी वन मतलब कहते हैं जो शंकु टाइप के होते हैं, जैसे ऐसे ऐसे पेड़ नहीं होते, आपने देखा होगा मूवीज वगैरह जहाँ बहुत ठंड पड़ती है। तो तेरह का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा यहाँ पे शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में। शीतोष्ण का मतलब जहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंडी होती है, जहाँ पे शीत पड़ती है। इनका रीजन ये होता है ऐसा होने की जो बर्फ़ गिरती है ना सारी इनके नुकीले होने के कारण इनके ऊपर रुकती है, नीचे गिर जाती है। अब जैसे अपने यहाँ जो पेड़ है उस पर बर्फ़ गिरेगी ना तो वो क्या होगा, आ, उनको क्षति पहुँचेगी पेड़ों को, और इसीलिए यहाँ पे इस तरीके के अपना सेकर नेचर अपने आप को मेंटेन करता रहता है, इसीलिए। क्वेश्चन नंबर चौदह कहता है तीन निम्नलिखित देशों में से किस देश में सर्दियों के मौसम में वर्षा होती है? अब सर्दियों के मौसम में किस देश में बेसिकली वर्षा होती है? वर्षा तो हर जगह होती है कभी कभार, लेकिन सबसे ज़्यादा जो वर्षा कहा जाता है वहाँ पे सर्दियों में ही होती है, तो होगा यहाँ पे बी, यानी कि नॉर्वे जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नॉर्वे में वर्षा होती है। बेसिकली नॉर्वे की जो यूरोपीय तुल्य जलवायु है ना वो चालीस डिग्री अक्षांश से पैंसठ डिग्री अक्षांश के मध्य है, ठीक है। तो वहाँ पर क्या होता है, ये आप देखेंगे कि चीन भी तुल्य जलवायु के अंदर आता है और चीन में भी वर्ष भर वर्षा होती रहती है, ऐसा नहीं है कि वहाँ भी सिर्फ मौसम आता है अपने यहाँ की तरह। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखेंगे तो कहते हैं भूगोल में नव नियतिवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था, ठीक है। एक यहाँ पे सिद्धांत है जिसका नाम है नव नियतिवाद सिद्धांत। तो पंद्रह का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर जो है बी हो जाएगा। तो जी टेलर या फिर किसको कहते हैं ग्रिफिथ टेलर, इनका राइट आंसर हो जाएगा। तो बेसिकली क्या था, रुको या जाओ निश्चयवाद सिद्धांत के नाम से जानता है, रुको या जाओ ये वाला है। आप इसको नहीं समझ पा रहे तो रुको या जाओ ये सिद्धांत है, इसको ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, भारतीय अर्थव्यवस्था क्या है। इकोनॉमिक्स के पाँच प्रश्न आने। इकोनॉमिक्स बेसिकली यहाँ पे देखिए बहुत लोग पढ़ते नहीं है, इसीलिए आपको कठिन लगती है। तो हरित सोना क्रांति किससे संबंधित है? एक क्रांति है जिसका नाम है हरित सोना क्रांति, ये किससे संबंधित है? तो ये जो आपके संबंधित रहेगा ना, ये आपका है बांस से संबंधित, ठीक है। बांस उत्पादन, और बांस बेसिकली है क्या, बांस है ग्रास है, ठीक है, क्या है, घास है, ये याद रखेंगे। अब ये हरित सोना इससे संबंधित तो है, लेकिन एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि जो बांस उत्पादन में भारत जो है वो दूसरे नंबर पे आता है, दूसरे फर्स्ट पे कौन सा है, फर्स्ट पे है चाइना, ठीक है। चलिए, लेकिन विश्व में अगर बाजार की हिस्सेदारी करते हैं सिर्फ मात्र चार परसेंट है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे, और भी यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे कि अभी आपकी झींगा उत्पादन है वो गुलाबी क्रांति से संबंधित है, आलू उत्पादन गोल क्रांति से संबंधित है। इसी तरीके बहुत सारी क्रांतियाँ सभी को याद रखना जरूरी है। सत्रह कहता है कि काम के बदले अनाज कार्यक्रम किस पंचवर्षीय योजना का जो है शुभारंभ हुआ था। ठीक, काम के बदले अनाज जो है ये किस पंचवर्षीय योजना में था? तो सत्रह का जो बेसिकली राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपकी पांचवी पंचवर्षीय योजना। ठीक है, पांचवी पंचवर्षीय योजना। इसी में क्या कहा गया था, इसी में आपको गरीबी आ, मतलब गरीबी वाला नहीं था, गरीबी हटाओ वाला नारा दिया गया था इसमें। ठीक है, काम के बदले इसकी जो ड्यूरेशन तो कितनी थी, उन्नीस सौ चौहत्तर से लेकर के उन्नीस सौ अठहत्तर तक इसकी ड्यूरेशन हुआ करती थी। पांचवी पंचवर्षीय योजना में काम के बदले अनाज को प्रोत्साहित किया गया था। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह कहता है कि निम्न में से कौन सा निजी बैंक है। ठीक है, एक निजी बैंक है मतलब क्या है, तो याद रखेंगे अट्ठारह का राइट आंसर जो है बेसिकली वो आपको बताना है, वो हो जाएगा आपका जम्मू और कश्मीर निजी बैंक है। ठीक है, जम्मू और कश्मीर जो है निजी बैंक है, ये उन्नीस सौ अड़तीस में स्थापित किया गया था, जिसका मुख्यालय श्रीनगर में है। बाकी जितने भी हैं ना ये आपके निजी नहीं है, बल्कि ये कहते हैं ना कि कोई जिससे कहता है एडेड हो जाते हैं, गवर्नमेंट से रिलेटेड हैं, आरबीआई से संबद्ध हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर देखिएगा तो कहते हैं डॉक्टर वर्गीज कुरियन कुरियन के जन्मदिन को किस रूप में मनाया जाता है। अब वर्गीज कुरियन है ना, इनके जन्मदिन को किस रूप में मनाया जाता है, तो बेसिकली इनको श्रेय दिया जाता है श्वेत क्रांति का। अब श्वेत क्रांति जो है किससे संबंधित है, वो दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। तो क्या हो जाए, नेशनल मिल्क डे आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हुआ है, नेशनल मिल्क डे आपका राइट आंसर हो गया। ठीक है, अब यहाँ पे देख लेते हैं कुछ और, जैसे विश्व हिंदी दिवस है ये कब मनाया जाता है, दस जनवरी को मनाया जाता है। विश्व हिंदी दिवस जो है ये दस जनवरी को मनाया जाता है। इसी तरीके से यहाँ पे संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस जो है वो कब मनाया जाता है, वो मनाया जाता है चौबीस अक्टूबर को। ठीक है, याद रखेंगे। और विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है, सात अप्रैल को मनाया जाता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, तो कहते हैं योजना आयोग को आर्थिक मंत्रिमंडल किसने बताया था। ठीक है, योजना आयोग जो है उसको आर्थिक मंडल किसने बताया, तो इसका जो बेसिकली राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका यहाँ पे जी और गॉडगिल के होंगे, जे डॉक्टर आर गॉडगिल हो जाएंगे बेसिकली, इनका डी आर गॉडगिल पूरा नाम है। तो ये भारतीय अर्थशास्त्री संस्था निर्माता तथा भाजना योजना आयोग के उपाध्यक्ष हुआ करते थे। ये आपका राइट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अगला जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कहते हैं भारतीय संविधान एवं लोक प्रशासन। पांच क्वेश्चन आने हैं। तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचास संबंधित है। ठीक है, जो अनुच्छेद दो सौ उनचास है ना वो किससे संबंधित है ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा, बहुत ही आसानी से आप इसको समझ सकते हैं। तो इक्कीस का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये डी आपको है कि राज्य सूची के विषयों के संबंध में सदस्य की विधायी शक्तियों, आ, ये इसका राइट आंसर है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर आप देखिए बाईस कहता है कि अनुच्छेद 108 के अंतर्गत लोकसभा और राज्यसभा के संयुक्त बैठक की आयोजित की जाती है। ठीक है, बाईस में देखिएगा तो संयुक्त बैठक की जो आयुत है वो किस में है, ये अनुच्छेद 108 में है, याद रखेंगे। और यहाँ पे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ना वो बाईस का, वो जल्दी से बताइए आप लोग, तो क्या होगा, ये आपका हो जाएगा राष्ट्रपति द्वारा। ठीक है, बैठक की आहूत का मतलब था बैठक बुलाई जाती है राष्ट्रपति के द्वारा, उसकी अगर अध्यक्षता पूछी जाए ना तो वो लोकसभा स्पीकर के द्वारा होती है। यहाँ पे आहूत पूछा यानी कि बुलाया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। एक सौ आठ अनुच्छेद ये इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर अगर तेईस में देखिए तो कहते हैं केंद्र और राज्यों के मध्य होने वाले विवादों का निर्णय करने की शक्ति उच्चतम न्यायालय के किस क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। तो तेईस में अगर आप देखेंगे तो क्या हो जाएगा, वो होगा आपका मूल क्षेत्राधिकार के अंतर्गत। ठीक है, मूल क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। कोई भी अगर विवाद होता है जैसे सुप्रीम कोर्ट उच्च न्यायालय में विवाद होता है तो वो आपका मूल क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, कहते हैं यहाँ पे कि भारत में पंचायती राज व्यवस्था लागू करने का पहला प्रथम राज्य कौन सा था। प्रथम राज्य कौन सा हो जाएगा, राजस्थान का नागौर जिला हो जाएगा। ठीक है, उन्नीस सौ उनसठ में आया हुआ था ये। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस कहता है कि अशोक मेहता समिति ने पंचायती राज के लिए किस मॉडल की अनुशंसा की थी। ठीक है, अशोक मेहता समिति के द्वारा पंचायती राज के किस मॉडल की अनुशंसा की गई। तो पच्चीस का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा बी, यानी कि द्विस्तरीय की यहाँ पे और ये शुरुआत करी गई थी इनके द्वारा। ठीक है, ये अनुमानित किया था, लेकिन लागू कितना है, त्रिस्तरीय लागू है। ठीक है, याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अब अगले देखेंगे। अगले में क्या है, अब विज्ञान है ना, आपकी साइंस जो है बच्चों वाले क्वेश्चन आते हैं इसमें, तो पाँच जो है नंबर का आना है आपका, इसमें देख लेते हैं। तो कहते हैं मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है। ठीक है, मानव शरीर का जो पाचन का भाग है ना वो किस अंग में होता है, तो ये हो जाएगा आपका छोटी आंत। छोटी आंत जो है ये होता है। अब देखिए छोटी तो है लेकिन इसका जो लेंथ होता है ना वो सात मीटर के आसपास होता है। ठीक है, याद रखेंगे। ये जो होता है ये डेढ़ मीटर से दो मीटर के बीच में हो सकता है। ठीक है, याद रखेंगे, ये अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो कहते हैं पिनियल ग्लैंड जो होती है, पिनियल ग्रंथि जो है वो कहाँ पर स्थित होती है। तो सत्ताईस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा ए, यानी कि मस्तिष्क में आपकी स्थित होती है। जो आपका माइंड है ना उसमें आपका स्थित होती है पिनियल ग्लैंड। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा। अगले में कहते हैं कि पारे व साधारणतया तापमापी यंत्रों में उपयोग किया जाना वाला क्योंकि इसकी विशेषता है। ठीक है, पारे को, पारे का मतलब क्या होता है, जो एच जी होता है। ठीक है, एच जी का मतलब जो मरकरी होता है उसको तापमानी, तापमापी यंत्रों में यूज़ किया जाता है, क्यों होता है। ठीक है, तो अट्ठाईस का राइट आंसर होगा वो हो जाएगा यहाँ पर आपका सी। ठीक है, उच्च संचालन शक्ति के कारण। क्वेश्चन नंबर उनतीस कहता है कि निम्नलिखित में गैस मिश्रण में कौन सा गैस वेल्डिंग के लिए उपयोग किया जाता है। ठीक है, कौन सा गैस जो है वो वेल्डिंग के लिए उपयोग किया जाता है। तो उनतीस का जो राइट आंसर होगा वो बेसिकली हो जाएगा ऑक्सीजन तथा एसिटिलीन। क्या होगा, ऑक्सीजन तथा एसिटिलीन जो है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये बेसिकली क्या होता है, ये गैस वेल्डिंग के लिए यूज होता है। दोस्तों अगर अभी आपको वीडियो पसंद आ रही है ना तो आप इसको लाइक ज़रूर कर दीजिए। ठीक है, चलिए, और सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक वो भी कर लीजिए, ठीक है, लगे हाथ काम हो जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर तीस की तरफ चलते हैं। अब तीस में देखिएगा तो कहते हैं निम्नलिखित में से एथेनॉल किससे प्राप्त किया जाता है, ठीक है, एथेनॉल जो है वो किससे प्राप्त किया जाता है। तो तीस का जो राइट आंसर होगा वो आपको बताना है, वो हो जाएगा आपका सी, गन्ना। गन्ना के रस से ही देखिए अभी गांव वगैरह में क्या होता है, गन्ना के रस से कच्ची दारू बना लेते हैं, तो वो एथेनॉल ही बेसिकली है। तो नुकसानदायक तो बहुत होता है, लेकिन गन्ने से ही ये प्राप्त किया जाता है, गन्ने से गुड़ भी प्राप्त किया जाता है, सभी को पता है। चलिए अब चलते हैं कहाँ, मैथमेटिक्स के जो आपके क्वेश्चन पूछे जाने पाँच ठो वो देख लेते हैं। तो मैथमेटिक्स जो है वो पाँच नंबर आनी है और आप लोगों को इन पाँच में से कम से कम जिनकी मैथ अच्छी है वो लोग तो बहुत अच्छा कर लेंगे, और जिनकी मैथ थोड़ा सा वीक है वो कम से कम तीन या चार नंबर तो करके आने ही आने हैं आपको इसमें से पाँच में से, क्योंकि आसान आती है, इतनी टफ भी नहीं आती है आपकी ये, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर अगर इकतीस की बात कर लीजिए तो इसमें क्या कहा गया है वो ध्यान से देखिएगा। तो इसमें आपको ये क्वेश्चन दे रखी है रूट आठ रूट चार रूट माइनस रूट टू, इसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। देखिए अब रूट आठ जो है ना इसको कैसे लिखा जा सकता है, टू रूट टू लिखा जा सकता है कि नहीं लिखा जा सकता? इसको देखिए ऐसे लिखते हैं ना। अब देखिए आठ के फैक्टर कितने होते हैं, आठ के फैक्टर होते हैं चार गुणे दो होता है, ठीक है। अब ये चार जो है ना किसका होता है, ये दो का स्क्वायर होता है कि नहीं होता है, तो इस दो को हम बाहर ले लेते हैं बेसिकली, तो ये बाहर आ जाता है तो टू रूट टू हो जाता है, ठीक है। तो ये होगा, हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं कि लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा तो ये क्या हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा, और उसके बाद यहाँ माइनस रूट टू हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया। अब ये सिंपल सी बात है। अब देखिएगा इसमें से ये आपका घट जाएगा, ठीक है, इसमें से घट जाएगा तो बचेगा हमारे पास क्या, वो बचेगा यहाँ पे रूट टू माइनस टू, ये बचा कि नहीं बचा, बहुत ही आसान था, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अब अगले प्रश्न में देखिएगा, ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन है, तो इसमें कहा गया है यहाँ पर आपको क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है, भाग दिया हुआ है, तो बोला क्वेश्चन मार्क के स्थान पे क्या आएगा, ठीक, क्वेश्चन मार्क के स्थान पे क्या आएगा, ठीक है। तो अब देखिएगा इसको हम अगर ऐसे एक इसको एक्स मान लेते हैं, क्वेश्चन मार्क को हमने एक्स मान लिया, ठीक है, यहाँ पे एक्स मान लिया, ये भाग हमारा बारह है, ये इसके आगे जो वैल्यू है लिख देते हैं, क्योंकि ये इधर चला जाएगा पच्चन दो यहाँ पे था तो ये इधर हो जाएगा जीरो पॉइंट दो गुणे थ्री पॉइंट सिक्स हो जाएगा, ये हो गया। अब यहाँ पे इसको हम मल्टीप्लाई कर लेंगे इधर से, ठीक है, मल्टीप्लाई कर लेंगे। अब हमारा जो ये मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल कितना आ जाएगा ना, वन पॉइंट फोर फोर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा एक्स है, ये भाग जो है ना ये इधर जाके गुणा कर देगा तो ये हो जाएगा बारह। अब देखिएगा इसको अगर और गुणा करते हैं बारह कम बारह, ठीक है, ये पका सत्रह पॉइंट अट्ठाईस आ जाएगा, क्या होगा सत्रह पॉइंट अट्ठाईस हो जाएगा। तो आप याद रखेंगे ये आपका ऑप्शन नंबर बी एकदम सही हो जाएगा, सत्रह पॉइंट अट्ठाईस। क्वेश्चन आसान था, दम नहीं थी इसमें, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। चलिए अब ऐसे ही आते हैं ना, पीटी में ज़्यादा टफ नहीं आता है आपका क्वेश्चन, जीएस टफ आ सकती है लेकिन मैथ टफ नहीं आएगी। कहते हैं यहाँ पे तैंतीस में कि बारह व्यक्तियों की औसत आयु यहाँ पे दो व्यक्तियों की जगह इक्कीस वर्ष एवं पच्चीस वर्ष के दो नए व्यक्तियों के आ जाने से दो वर्ष बढ़ जाती है, दो नए व्यक्तियों की औसत आयु आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है।
तो अब कुल औसत आयु में वृद्धि पहले देख लेते हैं, ठीक है। कुल औसत आयु जो है वृद्धि देंगे, कुल की अगर हम वृद्धि निकाल कर देखेंगे क्या कहता गया है क्वेश्चन, ठीक है, कि बारह व्यक्तियों की औसत आयु जो है वो दो व्यक्तियों की जगह इक्कीस वर्ष में पच्चीस वर्ष के नए व्यक्ति आ जाते हैं, ठीक है, ये आ जाते हैं। दो नए व्यक्ति आएंगे ना तो बेसिकली हमें बारह में था तो दो वर्ष की बढ़ोतरी हो रही, ठीक है, दो वर्ष की बढ़ोतरी हुई, तो बारह व्यक्तियों में दो वर्ष की बढ़ोतरी हो रही तो क्या हो जाएगा, कुल जो है बारह दूनी चौबीस वर्ष की बढ़ोतरी हुई। इसमें कितना हुई है, चौबीस वर्ष की बढ़ोतरी हुई। अब दो जो नए व्यक्ति थे वो कितना है, वो इक्कीस है, एक पच्चीस है, तो इक्कीस प्लस पच्चीस क्या हो जाएगा, ये होगा आपको जाएगा यहाँ पे छियालीस हो जाएगा, ठीक है, इक्कीस। ये दो नए व्यक्तियों के यहाँ पे लिख दिए गए, नए व्यक्तियों की है। अब इसके बाद यहाँ पे क्या है कि नया औसत आपको बताना है, तो नया औसत क्या हो जाएगा, क्या होगा, छियालीस और चौबीस अगर हम जोड़ लेंगे, छियालीस चौबीस तो कितना हो जाएगा, ये सत्तर हो जाएगा। अब ये टोटल आ गया ना हमारा टोटल। अब दो का दो नए व्यक्तियों का औसत कैसे निकालेगा, टोटल तो हमारा सत्तर हो गया, अब दो व्यक्तियों का है ना तो दो सत्तर को दो से भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, पैंतीस आ जाएगा, ठीक है, पैंतीस इसका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर डी इसका एकदम सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर अब यहाँ पे देखिएगा, ये तो बहुत ही आसान सवाल है, सिर्फ इसमें जो बोल रहा वही करते जाना आपको, ठीक है। तो कहते हैं पाँच सौ का पचहत्तर परसेंट, ठीक है, उसके बाद परसेंट को हम यहाँ पे सौ भी रख सकते हैं, या फिर काट पीट के भी रख सकते हैं, और फिर कहते हैं बीस परसेंट या बीस का सौ रख सकते हैं, ठीक है। अब इसको इसको काट दीजिए, इसको इससे काट दीजिए, दो पंचे दस हो जाएगा, पाँच ये हो जाएगा, तो पचहत्तर ही तो बचा सिर्फ और सिर्फ, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका एकदम सही हो जाएगा। तो चौंतीस का सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत ही आसान था, एकदम बच्चों वाला था। अब यहाँ पे देखेंगे तो पैंतीस में कहा गया, ये आप देखिएगा तो दो क्वेश्चन मार्क यहाँ पर आपको दिए गए हैं। तो अगर देखिए ऐसे को दिया होता है तो इसे कैंची गुणा हो जाती है, तो इसको अगर एक्स माने तो एक एक्स स्क्वायर या फिर क्वेश्चन मार्क स्क्वायर हो जाएगा, तो अट्ठाईस गुणे एक सौ बारह ये हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हो गया, तो इसको अगर हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है, अट्ठाईस गुणे एक सौ बारह करके देखिए तो क्या हो जाएगा, जो हमारा छप्पन आ जाएगा ना यहाँ पे, आ, ये अट्ठाईस गुणे एक सौ बारह जो हम करेंगे, तो चलिए हम इसको ऐसे नहीं करते, थोड़ा आसान बनाते हैं। आसान आसान कैसे बनाते हैं, अब एक सौ बारह के फैक्टर क्या होते हैं, एक सौ बारह के फैक्टर क्या होते हैं, अट्ठाईस गुणे चार होता है, ठीक है। तो ये अट्ठाईस गुणे चार लिख सकते हैं एक सौ बारह की जगह पे, ठीक है। अब अट्ठाईस गुणे चार लिख सकते हैं एक सौ बारह की जगह पे, तो अट्ठाईस गुणे चार है, अब चार को कैसे लिख सकते हैं, तो एक बार थोड़ा और एक स्टेप में चलते हैं, ठीक है। तो ये जो अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस दो बार हो गया, फिर यहाँ पे चार को हम दो दूनी चार लिख सकते हैं, दो दूनी चार, यानी कि डायरेक्ट आप भी इसको मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं, लेकिन उसके बाद आपको स्क्वायर निकालने में दिक्कत होगी। तो अट्ठाईस दो बार आएगा, मतलब एक स्क्वायर है, और ये भी दो बार है, ये भी स्क्वायर है, तो अट्ठाईस दूना छप्पन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ये ये है ना स्क्वायर, इसको हटाएंगे तो अट्ठाईस दूना क्या हो जाएगा, छप्पन आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका एकदम सही हो जाएगा। चलिए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगले जो क्वेश्चन है उनको ध्यान से देखिएगा क्योंकि वो आपके ग्राफ से रिलेटेड हैं, ठीक है। ये आपका एक ग्राफ दिया हुआ है, ठीक है। ये बेसिकली एक पाई चार्ट है। पाई चार्ट में क्या है, आपको ये पाई चार्ट दिया हुआ है। अब इसके प्रश्नों को हम सॉल्व करते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इन प्रश्नों को, क्योंकि ये थोड़ा सा आपको दिक्कत कर सकते हैं क्योंकि 20 नंबर का आपके एग्जाम में आना है, जिसमें दो आपके ग्राफ आएंगे और दो तालिकाएं आपके आने वाली हैं। तो चलिए इनको देख लेते हैं। तो देखिएगा इसमें 150 रक्तदाताओं का आपको डाटा दिया हुआ है, ये 150 का है टोटल डाटा, ठीक है। अब देखिएगा इसको कैसे सॉल्व करते हैं, तो ये पूरा आपको वहाँ पे चार्ट दे रखा है। अब यहाँ पे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं कैसे इन्होंने यहाँ पे दिया हुआ है। तो पहला क्वेश्चन जो कहता है यहाँ पे कि उन रक्तदाताओं की संख्या बताइए जिनका रक्त समूह ओ है, ठीक है। अब ओ वाले कितने हैं यहाँ पर, एक हज़ार पॉइंट मतलब एक सौ पॉइंट आठ डिग्री यहाँ पर आपको दिया हुआ है, ये टोटल है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा ये टोटल है एक सौ पॉइंट आठ अपॉन में क्या रख दें, क्योंकि ये पाई चार्ट है ना, टोटल अगर एक सर्किल के वैल्यू देखी जाए तो तीन सौ साठ होती है, ठीक है। अब यहाँ पे टोटल एक सौ पचास लोगों का इसमें दिया हुआ, तो एक सौ पचास लोगों का इसमें दिया हुआ, तो इसको हम वैल्यू यहाँ पे निकाल लेंगे, इसकी वैल्यू निकाल लेंगे, काट पीट के हमारा जो राइट आंसर आएगा वो आ गया हमारा कितना, बयालीस इसका राइट आंसर आ जाएगा, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर जो है बीस का एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से हम देखें अगला क्वेश्चन, तो कहते हैं इसमें कितने रक्तदाता हैं जिनका रक्त समूह या तो ए है या तो समूह बी है, ठीक है, या तो ए है या तो समूह बी है, ये इसमें पूछा गया है। तो अब देखिएगा अगर इसमें बात कर लेते हैं कितने ऐसे हैं, तो या तो ए है या तो बी है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखिएगा ए वाले कितना है यहाँ पर, बी वाला कितना है पहले वो देख लेते हैं। तो एक सौ उनतीस पॉइंट छः है, अब एक सौ उनतीस पॉइंट छः यहाँ पर बी वाला है ना। अब यहाँ पे तीन सौ साठ नीचे तो रखेंगे ही, अब यहाँ पे देखिए प्लस यहाँ पे क्या करेंगे हम बहत्तर कर लेंगे। बहत्तर क्यों करेंगे, क्योंकि यहाँ पे बोला गया ना कि ए हो या तो बी हो, तो ए है और बी है दोनों का यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। तो ए का यहाँ पे बहत्तर हो गया, बी का वहाँ गया एक सौ उनतीस पॉइंट छः और तीन सौ साठ में इसको अगर हम यहाँ पे काट पीट देंगे, ठीक है, गुणा डेढ़ सौ जरूर करेंगे क्योंकि डेढ़ सौ लोगों का टोटल डाटा दिया हुआ है, तो डेढ़ सौ गुणा करके आपका इतना चौरासी राइट आंसर जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे इसका एकदम सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा, साइड में हम आपके लिए लगा दे रहे हैं ये फिगर, चलिए इसको देख लेते हैं। तो कहते हैं कितने परसेंट रक्तदाता ऐसे हैं जिनका रक्त समूह ए बी है। अब ए बी जो रक्त समूह है वो कैसे निकालेंगे, सिंपल सा अगर आप चार्ट में देखेंगे तो ए बी का जो वैल्यू है यहाँ पे फिफ्टी सेवन पॉइंट सिक्स दिया हुआ है, ठीक है, फिफ्टी सेवन पॉइंट सिक्स इसको दिया हुआ है, यानी कि अपॉन में रख के हम यहाँ पे क्या करेंगे तीन सौ साठ रख देंगे और उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे हंड्रेड कर दिया हमने, ठीक है। उसके बाद क्या हो गया सोलह परसेंट आपका राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी इसका एकदम सी सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा तो कहते हैं रक्त समूह ए और रक्त समूह ए बी के रक्तदाताओं का अनुपात क्या है, ठीक। रक्त समूह ए और रक्त समूह ए बी के रक्तदाताओं का जो अनुपात है वो आपको बताना है। तो थर्टी नाइन का जो राइट आंसर है वो देखिए वो क्या हो जाएगा, ए और ए बी का टोटल कितना हो जाएगा, टोटल हो जाएगा यहाँ पे बहत्तर, बहत्तर बटा पाँच सात पॉइंट छः हो जाएगा, ठीक है। ये यहाँ पे पूछा अनुपात पूछा गया था, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे बहत्तर किसका था, ए का था, ए बी का यहाँ पे फाइव सेवन, अनुपात का मतलब बटे में तो होता है। अब इसको काट पीट देंगे तो क्या हो जाएगा पाँच अनुपात चार इसका राइट आंसर क्या होगा, पाँच अनुपात चार इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर बीस का एकदम सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा। अगले में आपको यहाँ पे चार्ट देखने को मिल रहा है, इसमें कहा गया कि छः महीनों में होने वाली दुर्घटनाओं के बारे में दिखाया गया, छः महीने में होने वाली दुर्घटनाओं के बारे में इसको यहाँ पर दिखाया गया है। ये ग्राफ का ध्यानपूर्वक अध्ययन करके इसमें बताना है, ठीक है। तो ये हमारे पास पूरा एक ग्राफ है, इसको हम जल्दी से देख लेते हैं, इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो पच्चीस है, ये उन्नीस है, ये तीस है, ये चलिए तो पहला क्वेश्चन इसमें कहता है कि अप्रैल माह में हुए दुर्घटनाओं की संख्या शहर में कुल दुर्घटनाओं का कितना परसेंट है, ठीक है। अप्रैल में पूछा गया है टोटल, तो अप्रैल में कितना हुआ है, तिरालीस हुआ है, ठीक है। अप्रैल में कितनी दुर्घटनाएं हुई हैं, तिरालीस हुई हैं अप्रैल में, ये बोला गया है यहाँ पर, ठीक है। अब तिरालीस अप्रैल में हुई है और टोटल कितना हुआ, टोटल अगर हम सभी को जोड़ेंगे, ठीक है, तीस उन्नीस पच्चीस सभी को जोड़ेंगे कितना आएगा, ये टोटल जो है ये एक सौ उन्यासी आ जाएगा। अप्रैल का हमको यहाँ पे तिरालीस दिया तो यही तो पूछा है कितना परसेंट है इसका, तो तिरालीस बटा एक सौ उन्यासी गुणे यहाँ पे सौ कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, ये अप्रॉक्स में जो आएगा चौबीस पॉइंट जीरो टू परसेंट आएगा। तो कुल मिला के क्या होगा, चौबीस परसेंट आप इसको राइट आंसर देंगे, ठीक है। क्या होगा, चौबीस परसेंट इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए हमारा क्या होगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी इसका एकदम सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा। अगले में कहते हैं कि फरवरी माह में दुर्घटनाओं की संख्या में कितने परसेंट की कमी आई है। अब ठीक है, फरवरी माह में कितने परसेंट की कमी आई है। अब फरवरी में देखिए ये कितना है, ये हमारा उन्नीस है और ये पच्चीस है, ठीक है। पच्चीस से उन्नीस घटा है तो कितना बचा है ये आपको बताना है। तो पच्चीस से उन्नीस में कितना, चार, कितने की कमी आई, चार की कमी है। चार की कमी कितने पे आई है, पच्चीस पे कमी आई है चार की। तो अपॉन में सौ कर, गुणे में सौ कर लें, पच्चीस चक्कू सौ हो जाएगा, चार चक्कू यहाँ पे क्या हो जाएगा, माफ़ कीजिएगा छः होता है ना, हाँ छः होगा, छः होगा ये, ठीक है, सॉरी छः होगा, तो छः होगा, छः चौक चौबीस इसका राइट आंसर हो जाएगा, चौबीस आपका राइट आंसर होगा यहाँ से। चलिए क्वेश्चन नंबर अब देखें यहाँ पे बयालीस में, तो बयालीस में क्या कहते हैं कि फरवरी माह में दुर्घटनाओं की संख्या में कितने परसेंट की कमी आई है, ये तो हो गया। अब तिरालीस में कहते हैं कि जनवरी और मई में हुए दुर्घटनाओं का औसत क्या है। जनवरी और मई माह में हुए दुर्घटनाओं का औसत पूछा है, तो जनवरी की कितनी वैल्यू है, जनवरी की पच्चीस है, यहाँ पे मई की कितनी, मई की यहाँ पे पैंतीस है, तो इन दोनों को जोड़ के क्या अपॉन में दो कर दीजिए, आपका औसत आ जाएगा, तो साठ बट्टे दो हो जाएगा कि नहीं, यानी कि तीस आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे एकदम सही हो गया। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कि वर्ष के शुरू के छः माह में हुए दुर्घटनाओं का औसत बताना है। अब शुरू के छः माह के दुर्घटनाओं तो देखिएगा ये कितना है, पच्चीस प्लस उन्नीस, ये सारी वैल्यू आपको दिख रही होंगी, तीस प्लस तिरालीस, सभी का औसत यहाँ पर आपको निकाल लेना है क्योंकि छः के यहाँ तो डाटा दिया हुआ है, तो अपॉन में छः कर लेंगे, टोटल जोड़ देंगे तो क्या हो गया, एक सौ सेवेंटी नाइन आ चुका है, पहले हम जोड़ चुके हैं इसको, तो छः से इसको काट देंगे तो कितना हो जाएगा, twenty nine point eight three हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बीस का एकदम सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है कि किस माह शहर में सबसे ज़्यादा दुर्घटनाएं हुई हैं, तो सबसे अधिक दुर्घटनाएं किस माह में हुई, तो आप ग्राफ से साफ साफ पता चल रहा है कि अप्रैल में सबसे ज़्यादा तिरालीस दुर्घटनाएं हुई हैं, अप्रैल की सबसे ज़्यादा हैं, तो ये आपका हो गया राइट आंसर। चलिए अगले क्वेश्चन देखें। तो चलिए ग्राफ वगैरह क्वेश्चन करने के बाद अब हम यहाँ सामान्य हिंदी के, तो सामान्य हिंदी ग्रामर के आपके पाँच क्वेश्चन आने जिसमें बहुत सारा सिलेबस आपको ऑलरेडी दिया हुआ है। तो चलिए देख लेते हैं इनको हम कैसे यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। तो कहते हैं जो आपकी शेष स्मृतियाँ हैं ना, इसके लेखक कौन है, ठीक है, शेष स्मृतियों के लेखक कौन हो जाएंगे, तो छप्पन का जो बेसिकली राइट आंसर है वो आपके लिए हो जाएगा यहाँ पर क्या, रघुवीर सिंह, यानी कि शेष स्मृतियाँ लिखी गई है किसके द्वारा, रघुवीर सिंह के द्वारा इसको लिखा गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। अगले में कहते हैं यहाँ पे कि आविर्भाव का सही विलोम शब्द क्या होगा, जो आविर्भाव है ना इसका सही विलोम शब्द क्या होगा, तो सत्तावन का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे तिरोभाव। क्या होगा, तिरोभाव इसका राइट आंसर हो जाएगा। आविर्भाव का विलोम क्या है, तिरोभाव। क्वेश्चन नंबर अगर देखिए अट्ठावन में, हिंदी आसान आएगी, आप टेंशन मत लीजिएगा। तो कहते हैं यहाँ पर कि अलंकेश का पर्यायवाची क्या है, ठीक है, अलंकेश का पर्यायवाची क्या होगा, तो अट्ठावन की जो बात कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, बेसिकली कुबेर जो है ना ये आपका अलंकेश का पर्यायवाची होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका एकदम सही है, कुबेर अलंकेश का पर्यायवाची होता है। क्वेश्चन नंबर अगर उनसठ देखिए तो कहते हैं यहाँ पे कदम कदम का संस्कृत भिन्नार्थक शब्द कौन सा हो जाए, कदम्ब कदम्ब का, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जो कदम का मतलब क्या होता है, बेसिकली उनसठ में देखें तो कदम जो होता है ये एक पेड़ होता है, आप सभी को होता है कदम का पेड़ होता है, तो एक वृक्ष हो गया, और ये इस कदम का मतलब क्या होता है, पैर होता है, जैसे कदम कदम बढ़ाया जाए तो पैर की बात करें तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि नहीं, बिल्कुल हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला कहता है कि वाक्य शुद्ध है पहचानना है आपको। तो साठ में कहा गया कि निम्नलिखित वाक्यों में कौन सा वाक्य जो है शुद्ध है ये आपको पहचानना है। तो साठ की अगर बात कर लेंगे दोस्तों तो इसमें कहा गया कि राम सीता और लक्ष्मण वन को गए, यही सही है, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखा गया अपने प्राण की बाजी लगा दी थी, ये गलत है। आंसू निकल पड़े, ये भी गलत है, ये भी गलत है। तो क्या होगा आप सब बी बिल्कुल सही है, राम और सीता और लक्ष्मण वन को गए, तो साठ का राइट आंसर हो जाएगा आपका बी वाला। चलिए अगला क्वेश्चन देखें। अब यहाँ पे क्या देखिए हम सौ के सौ क्वेश्चन करने वाले हैं, तो साठ से पैंसठ में क्या है आपको यहाँ पर एक पैराग्राफ करना है। तो गद्यांश वन, दो गद्यांश आपके आने हिंदी के, तो गद्यांश वन को हम जल्दी से पढ़ लेते हैं। तो गद्यांश दिया हुआ इकसठ से पैंसठ के बीच में सभी कुछ आपको पढ़ के चलना है क्योंकि आपको सौ में से स्कोर बताना है। तो मरुस्थल में बहुत पशु जीवन प्राप्त होता है, रात में रेगिस्तान छिपकलियों और छिद्रों से बाहर निकलती हैं। तो अब इसको वीडियो पॉज करके आपको पढ़ना है पूरा पैरा। ये थोड़ा सा और पैराग्राफ है सात आठ लाइनों का, इसको भी आप वीडियो पॉज करके पढ़ लीजिए, आपने पढ़ लिया होगा। अब चलते हैं इसके प्रश्नों की ओर। अब इस प्रश्नों में देखिए क्योंकि गद्यांश भी कठिन पड़ जाते हैं, पिछली बार पीटी में गद्यांश बहुत टफ पूछे गए थे। फिर कहते हैं यहाँ पर ऊँट एक सप्ताह से अधिक तक पानी पिए बिना नहीं चल सकता है, क्योंकि क्यों नहीं चल सकता है, क्योंकि देखिएगा इकसठ का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा उससे एक या दो कुबड़ होते हैं, ठीक है, एक या दो कुबड़ ही होते हैं। और लेकिन यहाँ पे जितना पानी है ना वो सप्ताह भर में यूज कर लेता है कुबड़ का, उसके बाद वो कहाँ से पानी लाएगा। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे कहते हैं पैरा में अपरिहार्य शब्द का मतलब क्या होता है, ठीक है, जो अपरिहार्य शब्द है ना उसका मतलब क्या होगा। तो बासठ का जो राइट आंसर है ना वो हो जाएगा यहाँ आपका महत्वपूर्ण। अपरिहार्य का मतलब क्या होता है ना कि महत्वपूर्ण। अब जैसे U P W S C notice जारी करता है कि अपरिहार्य कारणों से पीटी की परीक्षा पोस्टपोन हो गई, तो यही चीज़ यहाँ पे है कि महत्वपूर्ण कारण थे इसीलिए इसकी परीक्षा पोस्टपोन करी गई। तिरसठ कहता है कि ऊँट अपनी नाक और आँखों को रेत से कैसे बचाता है। ये ऊँट के बारे में ही पैराग्राफ था ना, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा तिरसठ का वो होगा आपके लिए बी, यानी कि लंबी बरौनियों और एक ना एक बंद रखने की क्षमता से, ठीक है, नाक बंद रखता है यहाँ पर और लंबी बरौनियाँ होती हैं इसकी। क्वेश्चन नंबर चौंसठ कहता है कि इस अनुच्छेद के लिए उपयुक्त आपका शीर्षक कौन सा है, ठीक है, सबसे उपयुक्त शीर्षक कौन सा हो जाएगा चौंसठ का, तो वो होगा आपका यहाँ पर डी, ठीक है, मरुस्थल का जहाज ऊँट। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है कि रात में अपने छिद्र से कौन सा पशु बाहर निकलता है, ठीक है, अब रात में रेगिस्तान की बात कर लेते हैं तो पैंसठ का राइट आंसर क्या होगा, वो हो जाएगा यहाँ पर आपका डी, वो होते हैं रेगिस्तान छिपकली। क्या होती है रेगिस्तानी छिपकली जो होती है ना वो रात में अपने छिद्रों से बाहर निकलती है। ये सब गद्यांश के क्वेश्चन है, ठीक है। गद्यांश टू देख लेते हैं, इसको भी आपको पढ़ना है, छियासठ से सत्तर के बीच में ये बात है। तो चलिए कन्याकुमारी से रिलेटेड, कन्याकुमारी एक सुंदर स्थल है, आप इस वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिएगा। तो उम्मीद है आपने इस पेज का पढ़ लिया होगा। अब चलते आगे, थोड़ा सा और यहाँ पे दिया हुआ है टुच्चे भर का, यानी कि दो लाइन के है। तो छाछठ में देखिए तो कहते हैं कन्याकुमारी एक सुंदर स्थल है क्योंकि, अब कन्याकुमारी एक सुंदर स्थल है इसका मतलब क्या है, क्योंकि क्योंकि वह यह तीन ओर से समुद्र से घिरा हुआ क्या है, ये तीन ओर से जो है ना ये समुद्र से घिरा हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिए तो कहते हैं कन्याकुमारी में सूर्योदय पूर्व में होता है। अब कन्याकुमारी जो है ना वो सूर्योदय पूर्व में होता है, इसका रीज़न क्या है, इसका रीज़न क्या है, अभी तो हमने पैराग्राफ में पढ़ा कि इसका रीज़न जो है वो है बंगाल की खाड़ी से होता है, ठीक है, बंगाल की खाड़ी से होता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए अड़सठ, तो कहता है भारत में केवल कन्याकुमारी ऐसा स्थल है जो डैश है, ठीक है। तो कन्याकुमारी एक ऐसा स्थल है जो क्या है, जहाँ सम सूर्य समुद्र से उद्भूत होकर समुद्र में ही डूबते देखा जा सकता है। ये सब हमने पढ़ा अभी उसमें पैराग्राफ में। फिर कहते हैं कन्याकुमारी के सौंदर्य का आनंद लेने का सबसे अच्छा समय कौन सा है? कन्याकुमारी के सौंदर्य का आनंद लेने का सबसे अच्छा समय होता है सिक्सटी नाइन का राइट आंसर हो जाएगा आपका डी, यानी कि सूर्योदय एवं सूर्यास्त का समय, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका एकदम सही होगा। क्वेश्चन नंबर अब देखिएगा सत्तर में तो कहते हैं कन्याकुमारी में पूर्णिमा के दिन हम एक ही समय में आग के दो गोलों को देख सकते हैं, इसका अर्थ क्या है ये आपको बताना। सत्तर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो होगा आपका यहाँ पर एक ही समय में पश्चिम में सूर्यास्त एवं पूर्व में चंद्रोदय देख सकते हैं, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं हिंदी की ओर। अब समान हिंदी के भी आपके क्वेश्चन आने हैं एग्जाम में, ये भी आप देख लेते हैं। पाँच क्वेश्चन आने हैं जिसमें आपका दो तीन नंबर का पैसेज आएगा और कुछ आपकी ग्रामर आएगी इसमें। चलिए देख लेते हैं तो क्या होगा। इकहत्तर कहता है यहाँ पर कि the top ranking student dash his success in his study to his headmaster guidance, ठीक है। तो बोलते हैं ना कि जो टॉप रैंकिंग वाले स्टूडेंट होते हैं ना, उनकी सक्सेस का जो सबसे बड़ा कारण होता है वो हेडमास्टर की गाइडेंस होता है। तो यहाँ पे जो आपको डैश में फिल करना है ये आपको बताना है। इकहत्तर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा एट्रीब्यूट्स। क्या होगा, student attribute his success in his study to his guide, attribute उनका इतना अच्छा होता है अपने हेडमास्टर की तरफ, इसीलिए वो टॉप कर जाते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा बहत्तर में कहते हैं कि I do not dash with the view expressed in your newspaper. कहते हैं कि हम जो वो कहता है ना कि जो आपके न्यूज़पेपर में व्यू दिखाया गया, एक्सप्रेस किया गया है, वो हम नहीं कर पा रहे हैं। तो बेसिकली यहाँ पे क्या होगा, वो तो कंकर नहीं कर पा रहे हैं। क्या होगा, I do not concur with the view express in your newspaper. Newspaper में जो आपके व्यू दिखाया गया उसको हम नहीं कंकर कर पा रहे हैं, उसको नहीं समझ पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री कहता है कि the communist communalist represent that dash of everything noble that we inherited from our culture and history. तो इसमें क्या होगा, तो तिहत्तर का जो राइट आंसर होगा बेसिकली वो हो जाएगा आपके लिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एंटीथेसिस। क्या होगा, एंटीथेसिस हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका एकदम सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर अब अगला देखिए, दो नंबर का आपका पैसेज आना है इंग्लिश में। तो ये पैसेज एक छोटा सा, आप इसको वीडियो पॉज करके पढ़ लीजिए। ये पैसेज रिलेटेड किससे, the last half of my life has been lived in one of those painful epochs of human history during which the world of getting worse, ठीक है। तो इस पैसेज को आप पढ़ लीजिए। तो पैसेज पढ़ने के बाद इसके प्रश्नों पर नजर डालिए तो सेवेंटी फोर में कहते हैं the author feels sad about the latter part of his life because. तो सेवेंटी फोर में कहते हैं कि यहाँ पे इस कारण का the world was painfully disturb during the that of period of time, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर कहता है कि the victories of the past, ठीक है।
जो विक्ट्रीज है ना पास्ट की, वो क्या है, ये पैसेज में आपको बताएगा। तो पैसेज में ये लिखा हुआ है कि prove to be temporary events, क्या होगा, prove to be temporary events, यानी कि पचहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा बी। अब चलते हैं इंग्लिश के प्रश्नों के बाद हम रीजनिंग के प्रश्नों की तरफ, ठीक है। रीजनिंग के आपके पाँच प्रश्न आपके एग्जाम में आने हैं, तो इनको भी हम जल्दी से देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन कहता है कि दिनेश को इस वर्ष अपने वेतन में सबसे अधिक वेतन वृद्धि प्राप्त हुई क्योंकि उन्होंने अपने विभाग में सबसे अच्छा प्रदर्शन किया और अपने सभी लक्ष्यों को हासिल किया। इस कथन से निम्नलिखित में से कौन सा पूर्वानुमान निहित नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, इन्होंने बोला कि दिनेश को इस वर्ष अपने वेतन में सबसे अधिक वेतन प्राप्त हुआ, उन्होंने सबसे अच्छा प्रदर्शन किया, सभी लक्ष्यों को उसने हासिल भी किया, ये कथन हो गया। तो इसमें कहते हैं कौन सा यहाँ पे सही नहीं होगा, ठीक है। तो अब छिहत्तर की अगर बात कर लेंगे दोस्तों, तो अब पहला क्या हो जाएगा यहाँ पे कि उच्च वेतन वृद्धि के लिए कार्यस्थल व उच्च प्रदर्शन की आवश्यकता है। बिल्कुल उच्च वेतन की वृद्धि के लिए उसने अच्छा कार्य किया, इसीलिए उसका वेतन अच्छा मिला। फिर कहते हैं तय किए गए लक्ष्य को हासिल करने का अर्थ कार्यस्थल पर उच्च प्रदर्शन होता है, बिल्कुल सही बात, जिसने उसको लक्ष्य मिले उसने अच्छे से हासिल किया। फिर यहाँ पे देखिएगा कहते हैं दिनेश के अन्य सहयोगी ने किसी ने अपने अनुयायी लक्ष्य को प्राप्त नहीं किया, अन्य की बात ही नहीं की जा रही है। देखिएगा पैसा अभी हमने पढ़ा ना कि अन्य की बात ही नहीं हो रही है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे। तो अगले में यहाँ पे कहते हैं कि ए बी का पुत्र है, बी सी का पति है, डी ई की माँ है, एफ की पत्नी है, तो एफ का बी से क्या संबंध हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं। तो कहते हैं ना ए बी का पुत्र है, ठीक है, जो ए है ना यहाँ पे हम इसको सॉल्व करते हैं। चलिए यहाँ पे जो ए है ना वो कहते हैं ना बी का पुत्र है, ठीक है। तो हम जनरेशन वाइज देखें तो ये यहाँ पे नीचे जनरेशन यानी कि ए जो है वो बी का पुत्र है, ठीक है। और बी सी का पति है, जो बी है ना वो सी का पति है, यानी कि सी जो है पत्नी हुई, ठीक है। अब डी ई की माँ है, ठीक है, कहता है डी जो है ना वो ई की माँ है और एफ की पत्नी है, ठीक है, कहते हैं ना। तो एफ का बी से क्या संबंध हो जाएगा, ठीक है, ये यहाँ पर आपको बताना है। तो ए बी का पुत्र हो गया, बी सी का पति हो गया, डी ई की माँ हो गई, ठीक है। अब यहाँ पे एफ की पत्नी, एफ का बी से क्या संबंध होगा ये आपको बताना है। तो इसको आप थोड़ा ध्यान से देखिए, क्योंकि यहाँ पे आपको जो दो चीज़ें आपको देखने मिलती, एक तो हमने ये वाला फिगर बना लिया, अब इसके बाद ना हमको इसको विकल्प से देखना पड़ेगा, ठीक है। विकल्प देखें तो कहते हैं डी की माँ सी की सास है, ठीक है। डी की माँ जो है वो सी की अगर सास है तो हम इसको कैसे और मैनेज कर सकते हैं, तो देखिएगा तो कहते हैं यहाँ पे डी हो जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे डी ई की माँ है, बिल्कुल सही बात है, यहाँ पे इधर बोला गया था। फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, एफ जो है एफ की पत्नी है, तो ये एफ हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो ये क्या होगा यहाँ पर, ये देखिएगा तो डी जो है एफ की पत्नी है, बिल्कुल सही बात है। अगर इसको हम ऑप्शन के हिसाब से देखें तो ये यहाँ पे बिल्कुल सही साबित हो रहा है। तो एफ बी का जो है संबंध है वो क्या है, वो डी की माँ सी की सास है, तो आपका अपना नंबर ए बिल्कुल यहाँ पे सही ही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अठहत्तर में कहता है यहाँ पे असंगत का चयन करना है, यानी कि जो डिफरेंट है आपको ये चयन करके बताना है। तो देखिएगा यहाँ पर ग्यारह और तीन के मध्य जो आपका डिफरेंस कितना आ रहा है वो आठ आ रहा है, ठीक है। पाँच और तीन के बीच में कितना, तेरह के बीच में आठ आ रहा है, सोलह और आठ के बीच में कितना आठ आ रहा है। अब यहाँ पे सोलह, चौदह और चौबीस के बीच में डिफरेंस कितना है, ये दस का डिफरेंट है। डिफरेंट कौन सा हुआ आपका डी वाला, यानी ऑप्शन नंबर डी इससे यहाँ पे एकदम सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा, तो यहाँ पे कहते हैं सेवेंटी नाइन में कि जो किसी कोड में जो का अर्थ यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, इसका अर्थ यहाँ पे दिया हुआ है ये वाला, ठीक है, ये वाला, और यहाँ पे इसका अर्थ ये वाला है, तो इसका ये अर्थ है, तो गुड फॉर यू में गो का कोड क्या होगा ये यहाँ पर आपको बताना है। तो थोड़ा देखिएगा इसको थोड़ा कैसे करते हैं, इसको हम कोडिंग करके करते हैं, ठीक है। तो जैसे बोला गया जो का, जो यहाँ पे गो फॉर वॉक लिखा हुआ है, ठीक है, गो फॉर वॉक लिखा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा इसको ना आप इसको छोड़ दीजिए, हम इसको एक पर्टिकुलर वीडियो बना के आपको बताएंगे, क्योंकि इसको थोड़ा सा आप हाँ जैसे बैंकिंग सेक्टर का यह क्वेश्चन है तो इसको हम थोड़ा बाद में बताएंगे, इसको आप छोड़ दीजिएगा, कोई बात नहीं है, हम इसको पर्टिकुलर एक वीडियो आपके लिए लेकर आने वाले, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अस्सी में देखिएगा, तो कहते हैं कि नीचे दिए गए शब्दों का सार्थक क्रम कौन सा होगा। अब सार्थक क्रम आपको बताना है, तो सबसे पहले क्या होता है, सेल बनती है, ठीक है, सबसे पहले सेल होता है, उसके बाद ये टिश्यू बनते हैं जाके, ठीक है, ये टिश्यू यानी कि ऊतक होता है जाके। फिर यहाँ पे जो है ग्रुप ऑफ टिश्यू जो होते हैं ना, वो एक ऑर्गन या फिर अंग का निर्माण करते हैं। ये होगा आपका ऑर्गन यानी कि अंग हो गया। तो क्या हो जाएगा, सबसे पहले यहाँ पे सेल हो जाएगा यानी तीन हो जाएगा, फिर यहाँ पे क्या होगा, टिश्यू हो जाएगा यानी वन हो जाएगा, फिर यहाँ पे आपका दो हो जाएगा। थ्री वन टू कहाँ पे है, थ्री वन टू ये होगा, ऑप्शन नंबर सी एकदम सही हो गया। चलिए अब क्या है, समान जागरूकता के जो दस नंबर आपका एग्जाम में पूछा जाना है, कितना दस अंक का आपके एग्जाम में पूछा जाना है, दस अंक का। चलिए देख लेते हैं। तो कहते हैं प्रशांत सिंह जो है वो किस खेल से संबंधित है, ठीक है। प्रशांत सिंह जो है लास्ट में जो नब्बे से सौ के बीच में वो आपका करंट अफेयर है, ठीक है। तो प्रशांत सिंह जो है वो किस खेल से संबंधित है, तो इक्यासी का जो राइट आंसर है वो बेसिकली क्या है, वो बास्केटबॉल खिलाड़ी से हैं। कौन है वो, बास्केटबॉल खिलाड़ी हैं। इनको 2019 में पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था, इसीलिए थोड़ा सा चर्चा में है। क्वेश्चन नंबर अगला है कि ग्रीम ब्रदर्स द्वारा लिखी गई पुस्तक कौन सी, ठीक, ग्रीम ब्रदर्स के द्वारा लिखी गई पुस्तक है, उसका नाम आपको बताना है। तो वो कौन सी हो जाएगी, वो हो जाएगी यहाँ पर आपके लिए द गोल्डन बर्ड, ठीक है। एक पुस्तक का नाम है द गोल्डन बर्ड, ये पुस्तक जो ग्रीम ब्रदर्स के द्वारा लिखी गई है, ऑप्शन नंबर ए इसका एकदम सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा, तो अगले में कहा गया है यहाँ पर आपके लिए कि निम्नलिखित में से किसने एक ही विषय में दो नोबेल पुरस्कार प्राप्त किए, ठीक है, दो नोबेल पुरस्कार एक ही विषय में किसने प्राप्त किए हैं, तो वो कौन से हो जाएंगे, याद रखेंगे वो आपके राइट आंसर हो जाएंगे कौन, जॉन बदरीन, ठीक है। जॉन बदरीन ने क्या किया था, इन्होंने भौतिक विज्ञान में दो नोबेल पुरस्कार प्राप्त किए हैं, ये अमेरिका के भौतिक वैज्ञानिक है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, अब राजधानी आपके सिलेबस में है, स्पेन की राजधानी क्या नाम क्या है ये बताना है। तो चौरासी का राइट आंसर क्या हो जाएगा, स्पेन की तो मैड्रिड हो जाएगी, ठीक है, क्या हो जाएगी, स्पेन की मैड्रिड हो जाएगी। और यहाँ पे स्टॉकहोम जो है वो किसकी है, वो स्वीडन की है, ठीक है। स्विट्जरलैंड जो है वो बर्न की, बर्न मतलब स्विट्जरलैंड की राजधानी है, ठीक है। लग्जमबर्ग क्या है, वो लग्जमबर्ग की लग्जमबर्ग सिटी राजधानी है। क्वेश्चन नंबर देखिए पचासी कहते हैं कि हरिश्चंद्र अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है। अब हरिश्चंद्र अनुसंधान संस्थान जो है ना वो आपका प्रयागराज में स्थित है, जिसको इलाहाबाद के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है। ये हो गया। अब अगला क्वेश्चन देखिए, कहते हैं किस भारतीय राज्य में ड्री त्यौहार मनाया जाता है। ड्री त्यौहार जो मनाया जाता है वो किस भारतीय राज्य में मनाया जाता है, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में इसको मनाया जाता है डी त्यौहार। बेसिकली ये क्या है, ये कृषि उत्सव है, ठीक है, हो गई ये कृषि उत्सव है ना। अब यहाँ पे देखिए ये कृषि उत्सव तो है, ये मनाया कब जाता है, पाँच जुलाई को। कब, पाँच जुलाई को ये मनाया जाता है ड्री त्यौहार, याद रखेंगे, अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस सतासी में देखिए तो कहते हैं निम्नलिखित में से किसने विभिन्न विषयों में दो नोबेल पुरस्कार प्राप्त किए हैं। अब दो नोबेल पुरस्कार प्राप्त किए हैं, किसने प्राप्त किए हैं ये आपको बताना है। तो सत्तासी का राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा मैडम क्यूरी, ठीक है। मैडम क्यूरी ने दो नोबेल पुरस्कार प्राप्त किए हैं, याद रखेंगे, ठीक है। पिछली बार जो क्वेश्चन था उसमें भौतिक विज्ञान में किसने दो पुरस्कार प्राप्त किए हैं, तो बदरीन थे। और जो यहाँ पे होगा ये भौतिक विज्ञान में एक मिला, एक इनको रसायन शास्त्र में मिला, ठीक है। मैडम क्यूरी 1903 में भौतिक में मिला था, 1911 में उनको रसायन के क्षेत्र में मिला था मैडम क्यूरी। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी है कि जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना कब करी गई, ठीक है। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना करी गई। अट्ठासी का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो होगा आपके यहाँ पे 1916 में। कब, 1916 में इसकी स्थापना करी गई, याद रखेंगे। ये हो जाए विलियम एलकॉक के द्वारा, किसके द्वारा, विलियम एलकॉक के द्वारा इसकी स्थापना करी गई। चलिए क्वेश्चन नंबर 89 देखिए तो कहते हैं विधानसभा का सत्रावसान करने की शक्ति किसके पास है, ठीक है। विधानसभा का सत्रावसान का मतलब होता है यहाँ पर भंग करने की शक्ति। अब देखिएगा तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा यहाँ पर आपका राज्यपाल के पास है, ठीक है, राज्यपाल के पास है। जिस तरीके से यहाँ पर लोकसभा को भंग करने का अधिकार राष्ट्रपति के पास होता है, फिर विधानसभा को भंग करने का अधिकार जो है वो राज्यसभा के पास होता है, याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 90 देखिए तो कहते हैं यूक्रेन की राजधानी कौन सी फेमस है, क्योंकि यहाँ पे यूक्रेन में अभी युद्ध चल रहा था, तो यूक्रेन की जो राजधानी है ना वो हो जाएगी कीव। कीव जो यूक्रेन की राजधानी है। अब एक किसी मुद्रा की बात कर लेते हैं, रिविनिया इसकी मुद्रा है, रिविनिया इसकी मुद्रा है। अब चलिए करंट अफेयर के 10 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने हैं, उनको जल्दी से ख़त्म कर लेते हैं और आपका 100 का 100 क्वेश्चन जो था हमारा टारगेट वो पूरा हो जाएगा।
तो गाइस अब देख लेते हैं करंट अफेयर के प्रश्न। दोस्तों 2022 का एकदम अपडेटेड करंट अफेयर मैं आपको करा रहा हूँ। देखिए करंट अफेयर आपके 10 नंबर के यानी यूपी डब्ल्यू सी पी के एग्जाम में। तो चलिए देख लेते हैं, इसमें से आपको बहुत एग्जाम में हेल्प मिलने वाली, बहुत फंसेगा भी। तो कहते हैं कि हाल ही में जल मार्ग कॉन्क्लेव 2022 का आयोजन कहाँ पर किया गया? अब जल मार्ग कॉन्क्लेव 2022 का आयोजन किया गया आसाम में, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, तो कहते हैं हाल ही में उत्तर प्रदेश की राज्यपाल ने लोक निर्माण सम्मान से किसे सम्मानित किया? ठीक है, अब लोक निर्माण एक सम्मान है जिससे किसको सम्मानित किया गया है, वो हो जाएंगी शारदा सिन्हा। और राज्यपाल कौन से हैं इस समय? आनंदीबेन पटेल हैं, ठीक है। कौन है? आनंदीबेन पटेल, ये यूपी की राज्यपाल है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, तो कहते हैं कि उत्तर प्रदेश का नया एटीएस चीफ किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, जो एटीएस चीफ है उत्तर प्रदेश का वो किसे नियुक्त किया गया है? तो याद रखेंगे ये आपके हो जाएंगे संजय मिश्रा। संजय मिश्रा को नया एटीएस चीफ नियुक्त किया गया है, ये यूपी के बने हैं, ठीक है, एटीएस चीफ याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे थर्टी में कि तीस मार्च 2022 को किस देश ने पांचवा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन हाइब्रिड बोर्ड में आयोजित किया? ठीक है, अब पांचवा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन 2022 का जो 30 मार्च को संपन्न हुआ वो श्रीलंका में संपन्न हुआ। यहाँ से एक क्वेश्चन और बन सकता है कि आर्थिक मंदी से कौन सा देश जूझ रहा है, तो हो जाएगा श्रीलंका, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए पांचवा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन श्रीलंका में आयोजित हुआ। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, तो कहते हैं किस राज्य ने हाल ही में तेरह नए जिलों का गठन करने की घोषणा करी है? ठीक है, ये कौन सा राज्य है? तो तेरह नए जिलों का गठन करने की बात कर रहे हैं तो ये हो जाएगा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में तेरह नए जिलों का निर्माण हो रहा है, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा, उत्तर प्रदेश की कंडीशन इंपॉर्टेंट क्योंकि आप यूपी का एग्जाम देने जा रहे हैं। तो कहते हैं कि उत्तर प्रदेश विधानसभा अध्यक्ष कौन बने? ठीक, उत्तर प्रदेश के जो विधानसभा अध्यक्ष हैं वो कौन हैं? याद रखेंगे ये हो जाएंगे आपके सतीश महाना। ऑप्शन नंबर बीस का एकदम सही है, सतीश महाना जो है ये उत्तर प्रदेश के विधानसभा अध्यक्ष हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे तो इसमें कहा गया कि हाल ही में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का समन्वयक किसे नियुक्त किया गया है? अब जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन, अब जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का जो समन्वयक है वह किसे नियुक्त किया गया है? तो ये हो जाएंगे हर्षवर्धन श्रृंगला, ठीक है, हर्षवर्धन श्रृंगला को नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, तो कहते हैं वर्ष 2026 के अभी राष्ट्रमंडल खेल चल भी रहा है, तो 2026 के राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। और 2022 का कहाँ पे हो रहा है? बर्मिंघम में रहा है, ठीक है, बर्मिंघम में हो रहा है। अब ऑस्ट्रेलिया में 2026 का आयोजित किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है कि भारत के विदेश सचिव किसे नियुक्त किया गया? अब भारत के एक विदेश सचिव नियुक्त किए गए, अभी हाल ही का क्वेश्चन ही तो जाए विनय मोहन क्वात्रा, ठीक है, विनय मोहन क्वात्रा को भारत के विदेश सचिव के रूप में नियुक्त किया गया। ऑप्शन ए यहाँ पे एकदम सही है। करंट के क्वेश्चन बहुत ही शानदार है, इंपॉर्टेंट है, सभी फंसने वाले क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर साठ कहता है कि हाल ही में किस देश को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद से निलंबित कर दिया गया? तो ये कौन सा हो जाएगा? रूस हो जाएगा, ठीक है। अब इसकी जगह पे चुना किसे गया है? चेक गणराज्य को। कहाँ का है ये? ये अफ्रीका कंटिनेंट का है। तो चेक गणराज्य को चुना गया है। रूस को संयुक्त राष्ट्र महामानवाधिकार परिषद में से निलंबित कर दिया है, तो याद रखेंगे। तो ये थे हमारे करंट अफेयर के।